नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल एजुकेशनल Gallery में। इस वीडियो में हम जो बीएससी पार्ट टू आपका जूलॉजी ऑनर्स है, उसका जो vvi question हम पिछले वीडियो में अपलोड किए हुए थे, तो उनका उसका कुछ आंसर लेकर आए हैं। एक क्वेश्चन का डेली हम एक एक क्वेश्चन का आंसर लाएंगे बच्चों, जो vvi है जिसका मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है क्वेश्चन आने का, ठीक है। तो उसका हम एक एक आपको किस प्रकार से आंसर लिखना है एग्जाम में, ताकि आप अच्छे से अच्छे आप नंबर ले आएँ, क्योंकि ज़्यादा पेज में लिखना रहता है। तो कंटेंट किस प्रकार से आप मेमोराइज़ करें, क्योंकि उतना लंबा तो आप याद रख नहीं सकते हैं। तो क्या-क्या आप ध्यान रखें कि ज-, वहाँ आसानी से आप लिख सकें एग्जाम सेंटर में, ठीक है। तो वो सब थोड़ा-थोड़ा हम चीज़ बताएंगे, साथ ही साथ आपको कंटेंट प्रोवाइड कराएंगे कि आपको इस प्रकार से लिखना है ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर अचीव करें, ठीक है। ये दोस्तों मैं इसलिए अच्छे से बता पाऊँगा क्योंकि मैं इस यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट रहा हूँ और मुझे भी अच्छा नंबर आया हुआ है इस एग्ज़ाम में, ठीक है। तो मैंने क्या-क्या किया ताकि आपको भी बता सकें, वही अनुभव आपको शेयर कर रहे हैं बच्चों, ठीक है। आज हम जो क्वेश्चन देखेंगे वो है गिव एन अकाउंट, ये vvi question है, give an account of menstrual cycle and its hormonal regulation. Menstrual cycle के बारे में और उसका हार्मोनल रेगुलेशन किस प्रकार से एल एच है, एफ एस एच है, प्रोजेस्टेरोन है, एस्ट्रोजन menstrual cycle पर इफेक्ट डालता है, वो सब देखेंगे बच्चों, ठीक है। और इस ये तो शुरुआत है, आपको और चाहे जूलॉजी हो, बॉटनी हो, केमिस्ट्री हो, फिजिक्स, मैथमेटिक्स, जो भी आपका सिलेबस हो, डजेंट मैटर, आपको किसी में भी हेल्प चाहिए, कंटेंट से रिलेटेड हेल्प चाहिए तो पर्टिकुलर क्वेश्चन का नाम लिखे कि हमको इसके बारे में चाहिए, आप वीडियो अपलोड कीजिए, हम जरूर करेंगे बच्चों, कोशिश करेंगे। आप बस कमेंट सेक्शन में लिखें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना WhatsApp नंबर भी दे देंगे। यदि आपको रेखा का, रेखा का गेस पेपर चाहिए, गेस पेपर का पीडीएफ चाहिए तो आप अपने WhatsApp नंबर से मेरे WhatsApp नंबर पर मैसेज करें, हम वहाँ पर आपको भेजेंगे बच्चों, ठीक है। हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस पे हम एल एन एम यू से संबंधित इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन तो लाती हैं, साथ ही साथ हम मटेरियल भी प्रोवाइड कराते हैं, कंटेंट भी प्रोवाइड कराते हैं, ताकि एग्जाम में आप अच्छे से लिख पाएँ बच्चों, ठीक है। तो आइए बिना ज़्यादा डिले किए हुए ये वीडियो शुरू करते हैं, ठीक है। हम ये menstruation cycle देखेंगे बच्चों, ठीक है। आइए देखते हैं, शुरू से देखते हैं menstrual cycle. देखिए बच्चों, ये हम एक अच्छे से बुक से उठाए हुए हैं ताकि आप सारा का सारा कंटेंट इसमें आ जाए और सबको ध्यान नहीं रखना है। हम बताएंगे कि आपको क्या-क्या ध्यान रखना है, आप एग्जाम में आप किस प्रकार से लिख सकते हैं, सब हम धीरे-धीरे बताएंगे। क्योंकि चार से पाँच पेज मान लीजिए आपको लिखना है, पंद्रह से बीस नंबर का ये क्वेश्चन आ जाएगा, तो उतना लंबा चार से पाँच पेज में आपको लिखना पड़ेगा, तो सब तो ध्यान रख नहीं सकते हैं। और इधर उधर के जुगाड़ में रहिएगा तब निश्चित है कि क्वेश्चन छूट जाएगा बच्चों। तीन घंटा में पंद्रह सोलह पेज लिखना पड़ता है, बत्तीस पेज के आसपास इधर उधर मिला के, तो बहुत ज़्यादा मतलब टाइम कंज्यूमिंग है, ठीक है। आप इधर उधर ध्यान डाल ही नहीं सकते हैं, इधर उधर ध्यान डालेंगे तो आपका कुछ न कुछ क्वेश्चन छूटेगा, आपको भी अनुभव होगा पार्ट वन का, या अपने दोस्तों से पूछ सकते हैं जो पार्ट थ्री में, या हो सकता है आपका सीनियर पार्ट थ्री में एग्जाम दिया हो, उसे पूछ सकते हैं, छूट ही जाता है बच्चों, ठीक है। तो इसलिए आप जो हम कंटेंट प्रोवाइड करेंगे उसको आप प्रैक्टिस करें, ठीक है। और क्या-क्या ध्यान रखना है वो सब ध्यान रखें, उसके बारे में जाकर वहाँ पर लिख देना है। इस हिसाब से आप अच्छे से लिख पाइएगा बच्चों। आइए पहले शुरू करते हैं, फिर देखिएगा।
menstrual cycle या ओवेरियन साइकिल भी इसको कहते हैं क्योंकि ओवेरी से रिलेटेड है, ठीक है। देखिए reproductive period of human female of about thirty to thirty three year. Reproductive period है मतलब इस पीरियड में वो मतलब रिप्रोडक्शन के लिए एबल है, मतलब रिप्रोडक्शन का मतलब क्या, बच्चा पैदा कर सकता है, ठीक है। वैसे तो रिप्रोडक्शन का मतलब बच्चा पैदा करना ही होता है, मैं the process of giving birth to young ones, young ones को गिविंग बर्थ करना ही ये है, मतलब रिप्रोडक्शन कहलाता है बच्चों। तो इसके लिए रिप्रोडक्टिव पीरियड उसमें होना चाहिए। तीस से तैंतीस साल तक की महिलाओं को होता है अक्सर, किसी को चालीस पैंतालीस तक भी होता है, लेकिन जो एवरेज है thirty to thirty three year, मतलब इसमें क्या कहते हैं अच्छे से होता है। ज़्यादा एज में अगर कोई बच्चा कंसीव करता है तो क्रॉसिंग ओवर सब नहीं हो पाता बच्चों, ठीक है, वो आप आगे पढ़िएगा, उसमें दिक्कत हो सकता है। तो ज़्यादा एज में बच्चा मतलब पैदा नहीं करना चाहिए। एक्सटेंड फ्रॉम प्यूबर्टी कब से शुरू होता है, तो एक्सटेंड मतलब प्यूबर्टी दस से चौदह साल से ही शुरू हो जाता है ये menstrual cycle to menopause. Menopause मतलब पैंतालीस से पचपन साल तक, पैंतालीस से पचपन साल तक रहता है, ठीक है। मीनोपॉज जब तक नहीं होगा तब तक उनसे रिप्रोडक्टिव पीरियड होता है, मतलब आप तो जानते हैं प्रत्येक फिफ्टीन या ट्वेंटी डेज पर जो होता है ब्लीडिंग होता है menstrual cycle में, तो वो चीज़ प्रत्येक फीमेल को होगा, ठीक है। During this reproductive period ovaries and female reproductive tract undergo a series of cyclic changes which are primarily meant to. आगे देखते हैं, ड्यूरिंग दिस रिप्रोडक्टिव पीरियड मतलब इस रिप्रोडक्टिव पीरियड में ओवेरीज और एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट, जो उसका फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट है और ओवेरीज है, फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में आप क्या कर सकते हैं, जैसे उसका यूट्रस हुआ बच्चों, ठीक है, यूट्रस में भी कुछ ना कुछ बदलाव होता है, ठीक है, उसके अंदर साइक्लिक चेंज, यूट्रस के बाद जानते हैं पेरीमीट्रियम, मायोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम, उसमें कुछ कुछ ना कुछ चेंजेज होता है, वॉल बनता है, फिर अगर मान लीजिए बच्चा कंसीव नहीं हुआ तो वॉल ब्रेक होता है, वही ब्लीडिंग के रूप में बाहर निकलता है बच्चों। तो इसमें कुछ ना कुछ बदलाव होता है और ओवेरीज में भी बदलाव होता है, वही सब हम देखेंगे। एक मिनट बच्चों, देखिए बच्चों, प्रिपेयर देम फ्रॉम, प्रिपेयर मतलब उनको तैयार करता है, प्रिपेयर देम फ्रॉम, उसमें जो बदलाव होता है ओवेरी में हो या रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में जो बदलाव होता है, प्रिपेयर देम फॉर फर्टिलाइजेशन, ताकि वो फर्टिलाइजेशन के लिए तैयार हो सके और प्रेगनेंसी के लिए तैयार हो सके, ठीक है। And collectively form the menstrual cycle, यही सब मिला के menstrual cycle भी कहलाता है। Most peculiar feature of this cycle is the periodic vaginal bleeding called menstruation. Most peculiar, peculiar मतलब कह सकते हैं अजीब का ये या कुछ नया जो होता है इस साइकिल का, जो सबसे पिक्यूलियर चीज़ क्या है तो वेजिनल ब्लीडिंग होता है, वेजाइना से ब्लीडिंग होते रहता है बच्चों, रक्त का स्राव होता है, सिक्रीशन होता है वेजाइना से, जिसको मेंस्ट्रुएशन कहते हैं। Which last for about four day, जो चार दिन तक चलता है, ठीक है। मेंस्ट्रुएशन पीरियड में अगर किसी फीमेल को मेंस्ट्रुएशन हो रहा है तो ये थोड़ा क्या कर सकते हैं, थोड़ा पेनफुल होता है बच्चों, ठीक है, चार दिन तक चलता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, Period, the length of menstruation cycle varies widely in women. Menstruation cycle का जो लेंथ होता है किसी में 28 डेज का चलता है, किसी में 30, किसी का 20 दिन का ही चलता है बच्चों, इरेगुलर हो जाए तो ये वेराइज इन वीमेन, मतलब जो भी औरत है उसमें अलग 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 में अलग अलग होता है। But on average it completed 28 days, लेकिन अगर एवरेज की बात करें तो 28 दिन में मैक्सिमम फीमेल का जो menstrual cycle होता है एक बार कंप्लीट हो जाता है। In female successive cycle may vary in length by one और टू डेज। कहता है कि फीमेल में जो सक्सेसिव साइकिल है, एक साइकिल के बाद जो दूसरा साइकिल होता है उसमें एक या दो दिन का अंतर हो सकता है। It is absent during pregnancy, may be suppo-, suppress during lactation and permanently stop at menopause. देखिए बहुत ही अच्छा लाइन है कि menstrual cycle कब एब्सेंट हो सकता है, यदि आप कोई फीमेल प्रेग्नेंट है, मान लीजिए प्रेग्नेंट हो गया, फर्टिलाइजेशन हो गया, तब उसमें menstrual cycle स्टॉप हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा आप। मे बी सप्रेस्ड, सप्रेस्ड मतलब दबा सकते हैं उसको या रुक, एक प्रकार से वही एब्सेंट समझिए। कब, लैक्टेशन, यदि उसका बच्चा हुआ है, नया नया बच्चा हुआ है, तो अगर बच्चे को वो दूध पिला रही है, मदर अगर बच्चे को दूध पिला रही है तो अप्रॉक्स सिक्स मंथ तक तो मेंस्ट्रुएशन तो नहीं होता है, बिल्कुल नहीं होता है बच्चों, ठीक है। And permanently stops at menopause, और मीनोपॉज में ये परमानेंटली स्टॉप हो जाता है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए देखिए बच्चों अभी तक हमने जो पढ़ा है, इतना पढ़ा है, उसमें से हम क्या-क्या सीखे हैं, क्या-क्या ध्यान रख सकते हैं माइंड में, क्योंकि इतना चीज़ को आप याद नहीं रख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें हम पढ़े हैं कि menstrual cycle होता क्या है। तो menstrual cycle एक साइकिल है जो फीमेल में चलता है, जिसमें खुद को तैयार करती है, किस चीज़ के लिए, तो फर्टिलाइजेशन या प्रेगनेंसी के लिए खुद को तैयार करती है। इस साइकिल के भी अंतराल में, इस साइकिल के अंदर क्या होता है, तो उसके ओवरी में और फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट, अगर फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट लिख दिए हैं, यदि ब्रैकेट में आप यूट्रस लिख दे बच्चों और उसका डिस्क्राइब कर दे, पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम को डिस्क्राइब कर दे तो बहुत बढ़िया होगा। तो खुद को और उसका ओवरीज और फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में कुछ न कुछ बदलाव होता है ताकि वो अच्छे से प्रेग्नेंट हो सके, ठीक है, फर्टिलाइजेशन का प्रक्रिया हो सके। और हम पढ़े कि जो लेंथ होता है menstrual cycle का अलग अलग फीमेल में अलग अलग होता है, लेकिन अगर एवरेज की बात करें तो 28 डेज का चलता है बच्चों, ये तो सभी जानते हैं आप सब। फिर देखें कि menstrual cycle एब्सेंट कब हो सकता है, तो तीन केस में एब्सेंट हो सकता है। पहला, यदि कोई फीमेल प्रेग्नेंट है। दूसरा, अगर वो लैक्टेशन करवा रही है, मतलब अपने बच्चे को दूध पिला रही है, तब एब्सेंट हो सकता है। थर्ड, यदि मीनोपॉज आ गया है, मीनोपॉज 45 से 55 के बीच में मीनोपॉज आ जाता है बच्चों मैक्सिमम फीमेल का। अगर इस तीनों केस में क्या होता है तो menstrual cycle स्टॉप होता है, ठीक है। ये हम अभी तक देखे हैं, बस इसी चीज़ को दो तीन बार माइंड में सोच लीजिए बच्चों और एग्जाम में जाके लिख देना है, आपको कुछ भी याद नहीं रखना है। सेंटेंस तो आप खुद बना सकते हैं, इस लेवल में तो आप खुद पहुंच चुके हैं कि हि-, हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेट आप आसानी से कर सके, नहीं तो दिक्कत वाली बात है। आप देखते हैं इसमें जो फेजेज चलता है और हार्मोन का किस प्रकार से रेगुलेशन, वो सब देखेंगे बच्चों। Menstrual cycle is divided into four phases. Menstrual cycle को हार्मोन के बेसिस पे चार फेज में बांटा गया है बच्चों। सबसे पहला है फॉलिकुलर या प्रोली प्रोल proliferative phase और पोस्ट मेंस्ट्रुअल और प्री ovulatory phase, चारों नाम ध्यान रखिएगा बच्चों। जो मान लीजिए सब्सिडरी वाले भी हैं, यदि कोई सब्सिडरी वाले हैं तो पूछ देता है कि फॉलिकुलर फेज का और दूसरा नाम क्या है, तो proliferative phase या प्री ovulatory phase या पोस्ट menstrual phase, ठीक है, ये आता है। और आपके लिए अगर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं या हो सकता है आप नीट का तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी आता है बच्चों, ये चार ऑप्शन में से किसी में किसी में आ जाएगा, तो ये थोड़ा ध्यान रखेंगे चारों नाम। सबसे पहला जो फेज है उसको फॉलिकुलर फेज या प्रोलिफरेटिव, ये दोनों तो कम से कम आप याद रखिए, फॉलिकुलर या proliferative phase. It follows the menstrual phase and last for about ten to twelve days. मतलब menstrual phase अगर मेंस्ट्रुएशन हो गया, ब्लीडिंग हो गया, उसके 10 से 12 दिन तक ये चलता है। From fifth to fourteen day of menstrual cycle it involves following changes. इसके अंदर क्या क्या होता है बच्चों, देखिए हार्मोन का रोल है। Under the stimulation of F S H R F of hypothalamus there are there is increased secretion of F S H from anterior pituitary. F S H का सिक्रीशन कहाँ से बढ़ता है, तो एंटीरियर पिट्यूटरी से ध्यान रखिएगा, क्योंकि पिट्यूटरी दो प्रकार का है हमारे पास, एक एंटीरियर पिट्यूटरी है, पोस्टीरियर पिट्यूटरी है। पोस्टीरियर पिट्यूटरी में क्या ध्यान रखना है, सिर्फ ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन, ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन है जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी में होता है। ये तो एफ एस एच है, एल एच है, ये सब कहाँ ध्यान रखेंगे बच्चों, एंटीरियर पिट्यूटरी से। तो इस पीरियड में क्या होता है, तो एफ एस एच का सिक्रीशन बढ़ जाता है एंटीरियर पिट्यूटरी से। पहला एफ एस एच फिर करता क्या है, एफ एस एच का पूरा नाम आपको पता होना चाहिए, follicular stimulating hormone. F S H stimulate the change of primary follicle of the ovary into Graafian follicle. जो ओवरी के अंदर जो प्राइमरी फॉलिकल होता है उसको ग्राफियन फॉलिकल में बदलता है कौन, F S H. Follicular cells of Graafian follicle, follicular cells of Graafian follicle secrete estrogen. जो ग्राफियन फॉलिकल का जो फॉलिकुलर सेल्स होता है वो एस्ट्रोजन सिक्रेट करना शुरू कर देता है। Estrogen have the following effect, और वो एस्ट्रोजन का देखिए बच्चों कुछ ना कुछ इफेक्ट होगा। एस्ट्रोजन क्या करता है, stimulate the growth, maintenance and normal functioning of secondary sex organ. Estrogen जो है ग्रोथ कराता है, बढ़ाता है, मेंटेनेंस मतलब उसको कायम करना, मतलब बना के रखना, normal functioning of secondary sex organ. जितना भी सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन है फीमेल के अंदर, जैसे अगर कोई फीमेल, बच्चों आप जानते होंगे कि menstrual पीरियड जब होता है तो उसमें ब्रेस्ट का साइज भी डेवलप होने लगता है। क्यों? क्योंकि एस्ट्रोजन बनने लगता है, ठीक है। और एस्ट्रोजन अभी हम देखें कि क्या करता है, तो normal functioning of the secondary sex organ उसको मेंटेन ग्रोथ भी करवाता है। जैसे ब्रेस्ट ही ले लीजिए तो ब्रेस्ट का साइज बढ़ता है। यदि कोई फीमेल मैरे हो, उसका शादी हो गया है, तो यदि अगर वो बच्चा कंसीव करना चाह रही है, ठीक है, तो उसके जो एस्ट्रोजन निकलेगा तो उसके अंदर लैक्टेशन भी, मतलब सॉरी लैक्टेशन कहते हैं, उसमें मिल्क बनना शुरू हो जाएगा बच्चों, ठीक है। तो सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन जैसे ब्रेस्ट के बारे में बताए थे, वेस्ट डेवलपमेंट, ये सब फीमेल के अंदर क्या है तो सेकेंडरी सेक्सुअल डेवलपमेंट है। वेस्ट मतलब कमर चौड़ा हो जाता है ताकि अच्छे से वो बच्चे को कंसीव कर सके, ये सब इसी का फीचर है, सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन है उसमें।
का करेक्टर है। तो एस्ट्रोजन ये सब करवाता है बच्चों, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे, एस्ट्रोजन का फंक्शन ध्यान रखिएगा आप। यूटेराइन इंडोमेट्रियम, यूट्रस का बताए थे तीन लेयर होता है, पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम। तो यूटेराइन एंडोमेट्रियम बिकम्स थिक, वो मोटा होने लगता है, about two to three millimetre thick, दो से तीन मिलीमीटर थिक हो जाता है बच्चों। More vascular and more glandular, इस पीरियड में वो ज़्यादा वास्कुलर हो जाता है और इसमें ग्लैंड भी थोड़ा बनने लगता है। The uterine glands become tortuous and cork screw shaped, so it prepare itself for implantation. इस शेप में बन जाता था कि खुद को वो इम्प्लांटेशन के लिए प्रिपेयर कर सके। The epithelium of fallopian tube becomes thick and densely ciliated to conduct the ovum या zygote. The epithelium of fallopian tube, fallopian tube का जो एपिथेलियम होता है वो थोड़ा सिलिएटेड हो जाता है। सिलिएट मतलब उसमें सिलिया का फॉर्मेशन थोड़ा डेंसली होने लगता है ताकि यदि ओवरी से ओवम आता है तो अच्छे से वो उसको रिसीव कर सके, ठीक है बच्चों। फोर्थ है inhibit the secretion of F S H and stimulate the secretion of luteinizing hormone. ये जो है एस्ट्रोजन वो एफ एस एच के सिक्रेशन को इनहिबिट करता है, मतलब कम कर देता है, और एल एच के सिक्रेशन को बढ़ाता है। ध्यान रखिएगा एस्ट्रोजन का सबसे बड़ा रोल यही है बच्चों, ये ध्यान रखिएगा कि एफ एस एच को कम करना और एल एच को बढ़ाना फ्रॉम द एंटीरियर पिट्यूटरी. वही कहाँ से, एंटीरियर पिट्यूटरी से। बताए थे कि एफ एस एच और या एल एच दोनों कहाँ से निकलता है, एंटीरियर पिट्यूटरी से। पोस्टीरियर पिट्यूटरी से दो ही ध्यान रखना बच्चों अपने लेवल पर, ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन। ज़्यादा काम का क्या है तो ऑक्सीटोसिन पार्चुरेशन में रोल है, ठीक है बच्चों। ये सब हम रोल किसका देखे थे, एस्ट्रोजन का देखे थे। फिर नेक्स्ट देखते हैं glycogen and fat accumulate in the endometrial cycle. जो एंडोमेट्रियल सेल्स होता है एंडोमेट्रियम का, यूट्राइन का जो यूट्रस का एंडोमेट्रियल सेल है उसके अंदर ग्लाइकोजन, ठीक है, और फैट थोड़ा थोड़ा डिपॉजिट हो जाने लगता है, शॉक एब्जॉर्बर का काम करता है क्योंकि बच्चा वहाँ इम्प्लांट होना है, बच्चा फीटस को वहीं पर इम्प्लांट होना है, ठीक है, तो इसलिए उसमें ये सब एकुमुलेट होने लगता है। तो ये था फॉलिकुलर फेज। फॉलिकुलर फेज आप देख लिए, इसके अंदर क्या क्या होता है, एफ एस एच का लेवल बढ़ता है, एफ एस एच का लेवल जैसे ही बढ़ा तो ओवरी में चेंज हुआ, फॉलिकुलर हार्मोन क्या सिक्रेट करता है, तो एस्ट्रोजन सिक्रेट करने लगता है। एस्ट्रोजन का फिर रोल क्या क्या लिख देंगे, एस्ट्रोजन क्या कराता है बच्चों, सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन को बढ़ाता है, उसको मेंटेन करता है, ग्रोथ करवा देता है, यूट्रस के इंडोमेट्रियम को थिक करवाता है, उसको ग्लैंडुलर करवाता है, वास्कुलर करवा लेता है, ये सब ध्यान रखना है। फ्लेपियन ट्यूब में, फ्लेपियन ट्यूब में सिलिया, सिलिया को डेंसली, थोड़ा डेंस, उसका डेंसली मतलब सॉरी, सिलिया को अच्छे से उसको ऑर्गेनाइज कराता है, अच्छे, अच्छे से उसको बनवाता है सिलिया, ताकि वो ओवम को या जायगोट को अच्छे से रिसीव कर सके और इधर कहाँ यूट्रस की तरफ धकेल सके। फिर जो एस्ट्रोजन का सबसे बड़ा रोल एक और देखेंगे कि वो एफ एस एच को इनहिबिट करता है और एल एच को प्रमोट करता है। और क्या था, ग्लाइकोजन फैट एकुमुलेट, जो कि एंडोमेट्रियल सेल में ग्लाइकोजन और फैट का एकुमुलेशन होने लगता है। ये आपका फॉलिकुलर फेज था बच्चों। नेक्स्ट देखते हैं ovulatory phase, ठीक है, सेकेंड फेज है ovulatory phase. It involves the ovulation from the Graafian follicle of ovary. ये ओवल्यूशन करवाता है, ओवल्यूशन मतलब ओवम का कहाँ से, ओवरी से ओवम का निकलना, या ग्राफियन फॉलिकल जो ओवरी के अंदर होता है उससे ओवम का निकलना, उसको ओवल्यूशन कहलाते हैं बच्चों, ठीक है। It occurs midway between two menstrual cycle, दो menstrual cycle के बीच में ये होता है, या फिफ्टींथ डे पर, या अधिकतर फोर्टीन्थ या फिफ्टींथ डे पर होता है बच्चों।
Of the onset of the menstrual cycle. It is caused by increasing turgidity and contraction of a smooth muscle fiber around the Graafian follicle. It is caused by increasing turgidity, जो मतलब ग्राफियन फोलिकल के बीच में या स्मूथ मसल के बीच में कॉन्ट्रैक्शन होने लगता है, जैसे टर्जिडिटी एक प्रकार का टर्जिड आ जाता है, उसे क्या होता है, ओवम बाहर निकल जाता है। Ovum is received by the fimbriae of the fallopian tube. Ovum को कौन रिसीव करता है, फिम्ब्रे। फ्लैपियन ट्यूब में पड़े होंगे, फिम्ब्रे होता है, इस्थमस होता है, इन्फंडिबुलम होता है उसका जो, अगर सॉरी फ्लैपियन ट्यूब का कभी शेप देखेंगे तो उसमें फिम्ब्रे होता है। फिम्ब्रे क्या होता है, फिंगर लाइक ऑर्गेनाइजेशन होता है बच्चों, स्ट्रक्चर होता है, वो ओवम को कैच कर लेता है। Ovum is viable for two days, दो दिन तक ओवम जिंदा रहता है। Ovulation is controlled by the increased level of S H in the blood. Ovulation को कौन कंट्रोल करता है बच्चों, या ये याद रखिए कि ovulation करवाता कौन है, तो एल एच, जिसको एल एच सर्ज भी कहते हैं। फोर्टीन डे पर एल एच का लेवल इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि वहाँ से ovulation वो करवा देता है। Egg at that time is the secondary oocyte stage, किस स्टेज में रहता है, जो ओवम निकालता है उसमें वो सेकेंडरी oocyte स्टेज में होता है। L H also start the changes of empty Graafian follicle into corpus luteum. L H फिर और क्या करवाता है, जो उसके अंदर जो रेमेड मतलब रेमिनेंट बच गया था ग्राफियन फोलिकल, वो कॉर्पस लूटियम उसको बदल देता है और वहीं कॉर्पस लूटियम बाद में प्रोजेस्टेरोन सिक्रेट करने लगता है बच्चों, ठीक है। एस्ट्रोजन हम लोग देखे थे ग्राफियन फोलिकल से सिक्रेट हो रहा था, यहाँ जब ovulation के बाद जो ग्राफियन फोलिकल बचा वो बाद में कॉर्पस लूटियम बन गया, वही प्रोजेस्टेरोन सिक्रेट करने लगा, ध्यान दीजिएगा। There is no much change in uterine endometrium during ovulatory phase. फिर कह रहा है कि ovulatory phase में यूट्रस के एंडोमेट्रियम में, ovulatory phase में यूट्रस के एंडोमेट्रियम में कोई बदलाव नहीं होता है, ध्यान रखिएगा। थर्ड फेज है लूटियल और प्रोजेस्टेशनल और प्री मेंस्ट्रुअल और secretory phase. लूटियल को secretory phase ज़्यादा ध्यान रखिएगा, जैसे फॉलिकुलर को proliferative phase ध्यान रखे थे, उसी प्रकार से लूटियल को secretory phase और पोस्ट ovulatory phase भी कहते हैं बच्चों, ये ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है नाम इसका। ये 12 से 14 दिन तक चलता है and extend from the 16 to 28 days. 16 मतलब 15 दिन तो ovulation हो गया, ovulation के बाद आप क्या चलेगा, लूटियल फेज या secretory phase, तो 16वां दिन से लगभग 28 दिन तक चलता है, 12 से 14 दिन तक चलता है menstrual cycle में। It is characterized by following changes, इसके अंदर क्या क्या बदलाव होता है देखिए बच्चों। Corpus luteum yellow body, corpus luteum जो होता है थोड़ा येलोइश होता है, formed from empty Graafian follicle, जो खाली ग्राफियन फोलिकल होता है उससे कॉर्पस लूटियम बनता है, उसका साइज बढ़ता है, इसीलिए इसको लूटियल फेज कहते हैं। Corpus luteum secrete progesterone, corpus luteum progesterone secrete करता है, hormone whose level in blood gradually increases and induces following changes. Progesterone का लेवल ब्लड में धीरे धीरे बढ़ने लगता है और वो बाद में क्या क्या बदलाव करता है देखिए बच्चों। फर्स्ट है decrease the secretion of F S H, F S के सिक्रीशन को कम करता है N L H gonadotropin from anterior pituitary. L H H और एफ एस एच को कहता है कि अब तुम भाई थोड़ा कम निकलो। So inhibit the menstruation of the follicle and ovulation, ताकि ovulation दोबारा ना हो पाए बच्चों, दोबारा मेंस्ट्रुएशन मैचुरेशन उसका ग्राफियन फोलिकल का ना हो, ध्यान दीजिएगा। प्रोजेस्ट्रॉन का क्या बहुत बड़ा रोल हो गया अब कि प्रोजेस्ट्रॉन जब आ गया आ गया था कॉर्पस ल्यूटियम से जो प्रोजेस्ट्रॉन बनने लगा था बच्चों, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, वो एफ एस एच और एल एच दोनों को एंडो जो एंटीरियर पिट्यूटरी दोनों को इनहिबिट किया, क्योंकि आपको पता है कि ovulation हुआ कहाँ था। ovulation जो सबसे पहले हुआ था फॉलिकुलर फेज में, सबसे पहले क्या बना था बच्चों, F S H. F S H आया फॉलिकुलर फेज में, फिर ठीक है हम लोग देखे थे ovulatory phase, उसमें एल एच का लेवल बहुत ज़्यादा हो गया था, ठीक है, एल एच का लेवल, तो ovulation हो गया, ठीक है। अब तो हम नहीं चाहते हैं कि दोबारा ovulation हो, क्योंकि एक बार ओवम आ चुका है, अब यहाँ से स्पर्म जाएगा, फर्टिलाइजेशन होगा, जायगोट बनेगा, तो हम नहीं चाहते कि दोबारा से मेंस्ट्रुएशन हो, दोबारा से ओवम हो, गड़बड़ हो सकता है। तो प्रोजेस्ट्रॉन का बहुत बड़ा रोल है, बहुत अच्छा पॉइंट है। अब एकदम इसको कहानी बनाइए। सबसे पहले एफ एस एच आया, ठीक, ग्राफियन फोलिकल को बढ़वाया ओवेरी से, फिर एल एच आया, ovulation करवा दिया, ovulation हो गया, सब चीज़ को प्रोजेस्ट्रॉन सब बन रहा है, तो अब क्या करना है कि हमको दोबारा ovulation नहीं करवाना है, ठीक है। तो प्रोजेस्ट्रॉन क्या करेगा, दोनों को दबाएगा, सप्रेस करेगा, ताकि दोबारा से मैचुरेशन ग्राफियन फोलिकल करना हो और ovulation ना हो। एकदम link है सब बच्चों, अच्छे सब यदि आप सुन रहे हैं तो सभी एकदम link है। फिर देखिए uterine endometrium further proliferate about पाँच मिलीमीटर थिक। इस पीरियड में, किस पीरियड में, लूटियल फेज जिसको secretory phase भी कहते हैं, जो उसमें इंडोमेट्रियम जो है पाँच मिलीमीटर और मोटा होता है बच्चों, ठीक होता है, and is ready for implantation, खुद को खुद को तैयार करता है। इम्प्लांटेशन हो ना हो वो फ्यूचर की बात है, लेकिन पहले से तैयारी तो करके रखना पड़ता है बच्चों। And ready for implantation. Uterine gland secrete uterine milk for the foetus, जो यूटेरस का जो ग्लैंड होता है, यूटेरस एक प्रकार से यूटेराइन मिल्क सिक्रेट करता है फीटस के लिए, वो reduces the uterine movement. Uterus में यदि किसी प्रकार का मूवमेंट हो रहा है तो उसको कम करता है, ताकि बच्चा आने वाला है, ठीक है, फीटस आने वाला है बच्चों। तो ये हम सब देखे थे थोड़ा बहुत लूटियल फेज देखे थे, और आगे देखते हैं बच्चों। प्लीज़ अगर आपको अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ठीक है। इसमें से अच्छा अच्छा जो पॉइंट आपको लग रहा है आप अपने कॉपी पे लिख लीजिए, क्योंकि सबको तो ध्यान नहीं रख सकते। कॉपी पे लिख लीजिए क्या क्या बदलाव, क्या क्या चेंज हो रहा है सबका, चाहे फॉलिकुलर फेज हो या ovulatory phase हो या लूटियल फेज हो, सब में से कुछ ना कुछ पॉइंट लिख लीजिए। सब एकदम कहानी की तरह हम समझा दिए हैं, सब एक, एक दूसरे से link है बच्चों, और अच्छे से एग्जाम इसी को लिख देना है। आगे देखते हैं। अब देखिए बच्चों, सीधे हम menstrual phase देखे थे। तीन फेज हम लोग देख चुके हैं, follicular phase, ovulatory phase, luteal phase जिसको secretory phase भी कहे, और फोर्थ फेज है menstrual phase. It last for about three to five days, ये तीन से पाँच दिन तक चलता है, मतलब इसमें ब्लीडिंग होगा। And extend from first to fourth day of menstruation cycle, ठीक है, जो menstrual cycle है एक से चार दिन तक चलता है। When the ovum remain unfertilise, मान लीजिए ओवम दो दिन तक वियाबल था, उसमें अगर स्पर्म नहीं आया, अनफर्टिलाइज हो गया, मतलब फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ, तो जो क्या होता है ओवम तरफ तरफ के अपनी जान दे देती है बच्चों।
ठीक है, and remains unfertilized, then the corpus luteum start degenerating. Corpus luteum चूंकि फर्टिलाइजेशन हुआ नहीं तो कॉर्पस ल्यूटियम खुद को डीजनरेट करना शुरू कर देता है, वो डीजनरेट होने लगता है, प्रोजेस्टेरोन का लेवल कम होने लगेगा। The level of progesterone in the blood declines, blood में प्रोजेस्टेरोन का लेवल कम होने लगेगा। तो ब्लड में प्रोजेस्टेरोन का लेवल जैसे ही कम होगा तो एफ एस एच एल एच तो पहले से तैयार है कि प्रोजेस्टेरोन कम होगा कि हम निकलेंगे। The uterine tissues fail to be maintained, the uterus का जो टिश्यू होता है खुद को मेंटेन नहीं कर पाता है, क्योंकि याद रखिएगा प्रोजेस्टेरोन को प्रेगनेंसी हार्मोन भी कहते हैं बच्चों, क्योंकि वो किसको, यूट्रस को मेंटेन करके रखता है। कॉर्पस, जो कॉर्पस ल्यूटियम था या प्रोजेस्टेरोन है, दोनों से तो क्या प्रोजेस्टेरोन से कॉर्पस ल्यूटियम से प्रोजेस्टेरोन निकल रहा था बच्चों, तो उसको प्रेगनेंसी हार्मोन भी कहते हैं, क्योंकि वो यूट्रस को मेंटेन करके रखता है, ताकि यदि फीटस आए, फर्टिलाइजेशन हो तो वो जो फीटस आएगा, जैगोट आएगा, उसको वो इम्प्लांट कर सके। तो चूँकि कॉर्पस ल्यूटियम खुद डीजनरेट हो रहा है तो मेंटेन कहाँ से कर पाएगा यूट्रस को, तो मेंटेन करने में फेल हो जाता है। Then the unfertilized ovum along with ruptured uterine epithelium, जो अनफर्टिलाइज्ड ओवम था और जो एपिथेलियम है पाँच से सौ मिलीलीटर, पचास से सौ millilitre blood and some mucus is discharge और through the vaginal orifice and it's called menstrual flow menstruation. तो क्या होता है, जो कॉर्पस ल्यूटियम डीजनरेट हुआ और जो एंडोमेट्रियम का वॉल बना था पाँच मिलीमीटर ठीक हम लोग देखे थे बच्चों, वो डीजनरेट शुरू होने लगता है। डीजनरेट मतलब एक प्रकार से खत्म होने लगता है, तो ब्लड के रूप में आने लगता है। पचास से सौ एम एल के बीच में ब्लड बाहर आता है फ्लो के रूप में वेजिनल ओरिफिस से, मतलब जो वेजना, वेजना में दो गो होल होता है बच्चों, ध्यान रखिएगा, एक तो होता है यूरिन पास के लिए और दूसरा यही होता है जो menstrual फ्लो है वो बाहर आएगा या रिप्रोडक्शन में वही रोल करता है वेजिनल ओरिफिस, ध्यान रखिएगा। तो उसे बाहर आने लगता है जिसको मेंस्ट्रुएशन हम लोग कहते हैं। फिर देखिए decrease in the level of progesterone and estrogen in the blood stimulate the hypothalamus and anterior pituitary to release FSH. यही प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन का लेवल कम होने लगा तो क्या करेगा, हाइपोथैलेमस को एक प्रकार से स्टिमुलेशन जाएगा कि भाई तुम निकाल फिर से एफएसएच और एलएच को फिर से वो सिक्रेट करने शुरू कर देगा, जिसको पॉजिटिव फीडबैक कहते हैं। FSH start follicular phase of the next menstrual cycle, फिर से एफएसएच नया menstrual cycle का फॉलिकुलर फेज स्टार्ट कर देगा। हाउएवर if fertilisation अगर यदि फर्टिलाइजेशन हो जाता देन ब्लास्टुला अंडरगोज इम्प्लांटेशन, जो ब्लास्टुला मोरुला ब्लास्टुला गैस्टुला बनता है वो इम्प्लांट होता है and a chronic placenta is found, उसके बाद एक प्लेसेंटा बनता है between the foetus and the mother, mother और फीटस के बीच प्लेसेंटा का बहुत बड़ा रोल है, चाहे गैसेस एक्सचेंज हो या न्यूट्रिशन को एक्सचेंज हो तो वहाँ प्लेसेंटा रोल करता है। वहाँ पर प्लेसेंटा सिक्रेट करने लगता है HCG, human chorionic gonadotropin which maintains the corpus luteum, जो बाद में कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन कर रहा था, ठीक है। यदि बच्चा प्लांट इम्प्लांट हो जाता, इम्प्लांट हो जाता तो प्लेसेंटा बनता, प्लेसेंटा एचसीजी सिक्रेट करता और एचसीजी कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन करके रखता था कि भाई तू प्रोजेस्टेरोन रिलीज कर।
And the progesterone secretion continues. कहाँ से? कॉर्पस ल्यूटियम से। Progesterone maintains pregnancy and prevents ovulation during the gestation period. Progesterone जो है प्रेगनेंसी को मेंटेन करने, कर, मेंटेन करके रखता है और ovulation को प्रिवेंट करता है। प्रिवेंट ovulation, देखिएगा ध्यान से बच्चों को, प्रिवेंट ovulation, दोबारा ovulation ना हो वो भी रोकता है ड्यूरिंग द gestation period. ठीक है बच्चों, तो ये आपका menstruation cycle था। लगभग चारों साइकिल हम अच्छे से समझा दिए। इसका जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है सब में से follicular phase, ovulatory phase, luteal phase और menstrual phase, सब में से अच्छे अच्छे पॉइंट को उतार लीजिए अपने कॉपी पर। दो से तीन बार उसको खुद से पढ़िए, दो से तीन बार लिख लीजिए, आपको अच्छा सा menstrual cycle आपका हार्मोन के साथ एकदम तैयार हो जाएगा बच्चों। ठीक है, आपको एक और थोड़ा did you know देख लेते हैं एक बार, क्या आप जानते हैं oestrogen play central role in the menstrual cycle, कि एस्ट्रोजन एक बहुत बड़ा रोल menstrual cycle में बड़ा रोल, ऑब्वियसली बात है, बड़ा रोल अदा करता है। Level of oestrogen is maximum and twelfth day of menstrual cycle. करा एस्ट्रोजन का जो लेवल होता है menstrual cycle के ट्वेल्थ डे पर बहुत ज़्यादा रहता है और फोर्टीन डे पर याद रखिएगा एल एच का है। Ovulation अगर मिड ऑफ menstrual cycle, जो ovulation होता है तो menstrual cycle के बीच में होता है बच्चों, ठीक है, ध्यान रखेंगे। फिर है corpus luteum is fully formed on nineteenth day menstrual cycle. जो कॉर्पस ल्यूटियम होता है वो menstrual cycle के उन्नीसवें दिन पूरी तरह डेवलप होता है। And level of progesterone is maximum on twenty first day of cycle, और जो प्रोजेस्टेरोन का लेवल सबसे ज़्यादा होता है तो इक्कीसवां दिन पर, ठीक है। तो ये चारों फेज ऑफ menstrual cycle का हार्मोन के साथ अच्छे से समझा दिए आपको। आप इसको अच्छे से लिख दीजिए कॉपी बच्चों, नोट कीजिए और दो तीन बार इसको पढ़िए और एग्जाम में इसको अच्छे से लिख देना, कोई दिक्कत नहीं होगा। सारा का सारा नंबर आपको देगा, अगर पंद्रह नंबर का है तो पंद्रह नंबर अच्छे से देगा यदि आपका हैंड राइटिंग अच्छा हो तो बच्चों, ठीक है। सारा का सारा कंटेंट डाल दिए हम, इससे ज़्यादा बाहर कुछ लिखना ही नहीं है menstrual cycle में। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक दें, प्रीशियस फीडबैक दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि हम important important notification L N M U से संबंधित और एग्जाम से रिलेटेड कंटेंट, चाहे किसी भी ऑनर्स पेपर का हो, सब्सिडी के पेपर का हो, वो भी हम प्रोवाइड कराते रहते हैं। प्रीवियस ईयर तो हमारे चैनल पर भरा हुआ है, आप हमारे चैनल का नाम लिखिए एजुकेशन Gallery, जो भी प्रीवियस ईयर चाहिए आपको वो मिल जाएगा, ठीक है बच्चों। तो बस यहीं से वीडियो कंप्लीट करते हैं, धन्यवाद।